कि यह से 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 स्टाइल ओफ वेब डॉक्यमेंट इस इसे जनली हम लोग यूज करते हैं किसी भी डॉक्यमेंट को मतलब वेब पेज को या फिर किसी भी वेब साइट को बहुत सुंदर सा अट्रेक्टिव बनाने के लिए इसका बहुत एक सिंपल सा एक्जांपल देता हूं है तहरा है यहाँ पर मैं एक इमेज दिखा हूं इस में हम लोग देखेंगे की एक वेब साइट है ठीक है यह मान के चलों एक वेब साइट है जिसमें हम लोग css or html यूज कियें दोनों ठीक है यह कुछ संजर से श्रुक इसका लोग बोज का लिक्पा के नाम से जानते हैं इसको ऐसा मान के चलेंगे कि कोई भी एक वैबसाइट है और उसमें हम लोग यूज कि हैं स्टीमर और सीएसेस तो कुछ इस प्रकार का बहुत संदर सामों को प्रकार को भी यूज नहीं करते हैं तो इस का बनाना चाहते हैं तो यूज करना पड़ेगा का CSS मतलब लाइक हम लोग इस प्रकार से मेक अप करते हैं यह HTML वेब पेज का एक मेक अप होता है और एक एक्जाम्पल मैं आपके दिखाता हूं तो कुछ इस प्रकार का हम लोग को स्ट्रक्चर मेरेगा देखने के लिए ठीक है काफी सुंदर से स्ट्रक्चर लाइटिंग बहुत सारी चीज़ है अगर हम लोग सिर्फ स्ट्रक्चर करते हैं तो इस प्रकार का हम लोग को स्ट्रक्चर मिलेगा अगर हम लोग इसमें स्किन दिख रही है यहां पर मेकप दोनों देख रहा है तो अगर हम लोग को कोई भी वेबसाइट बनाना है ठीक है कि तो अगर हुसको हम लोग अट्रेक्टिव बनाना चाहते हैं अट्रेक्टिव मतलब देखे और बहुत अच्छा लगे मतलब जो यूजर उस वेबसाइट पर आए तो उसको वह एक बार में पसंद आ जाना चाहिए ठीक है जैसे हम लोग कहीं पर जाते हैं ठीक है बहुत साहरा मीं इंटेरिएर स्पेटिंएर सारा चीज़ हम लोग देख extremely मतलब में सुंदर्ता भी हम लोग को चाहिए दीक होता है हम लोग data to लेकिन किस तरीके से हम लोग कि स्थिक्टे कर रहे हैं उसकी सुन दरता ठरक्तिव कि नेस्त it साथ में सिंपल भी रहे हह और इसी थाकि ऊणडर समझ जाए कि एक्रोनिम फॉर कैस्केडिंग स्टाइल स्टीट को हम लोग बोलते हैं कैस्केडिंग स्टाइल शीट ठीक है अगर हम लोग इसके वर्जन की बात करें तो सी एस वर्जन वन तो सीहसेस टू सीहसेस थ्री टीक है अभी लेटेस यसेस ठीक है तो सी एसस-थ्री के अंदर इधने साथ एडवांस इसमें पर टेए तो हम लोग अपने वेब्साइट को बहुत अद्वांस फिचर के साथ हम लोग इसमें एनिमेशन लगा सकते हैं dinging colors उसमें चेंज कर सकते हैं ठीक है बहुत सारी चीजा है उसमें हम लोग कर सकते हैं के जिससे हम लोग का जो website है बहुत ज्यादा attractive हो जाएगा बहुत ज्यादा attractive हो जाएगा ठीक है इसका यह यहां पर हम लोगोगों को दीख और एक वेंपट जीख लएक Communications इसको ध्यान से देखना यहां पर यह गूगल देख रहा है गूगल का वेब पेज अगर मैं इसमें यह जो माउस का करसर यह जो उपर हम लोगों को दीख रहा है ठीक है यह उसको पर मैं लेके जाता हूं नीचे तो देखना क्या एफेक्ट होगा है कि वापस में करते हैं और यहां पर मैं कुछ भी चीज़ टाइप करता हूं यहां आपका नाम कि मैं इंटर करता हूं ठीक है मैंने इसको सर्च किया कुछ भी मैं इसमें खुलता हूँ तो यह एक प्रकार का सी एस मतलब एनिमेशन यहां पर दिया हुआ है कि जैसी एकर माउस इसमें तो यह सारा चीज नीचे गिल जाएगा तो इस प्रकार से हम लोग यहां पर जो एक एनिमेशन देख रहे हैं वह सारा चीज किससे बना हुआ है कि इसको सारा चीज किससे बना सकता हूं अगर यहां पर css गूगल सर्च करता हूं तो और भी अप्लाइन नहीं होगा लेकिन हम लोग इसको इस प्रकार से सारा चीज हम लोग बना सकते हैं तो यह सारे चीजे जो होती है वह गूगल में एक ग्रैविटी नाम से प्रोजेक्ट बनाया हुआ है गूगल ग्रैविटी नाम से प्रोजेक्ट बनाया है उसके अंतरगत यह सारा चीज इसमें डिस्प्ले किया गया और भी बहुत सारे क्रोम जिसमें होते हैं तो हम लोग को क्या करना है कि कोई भी वैबसाइट ठीक है अगा तो उसमें सिर्फ और सिव होघ़ा Bayern को उस हह अंदर चाहिए लेकिन हम लोग उसको और वी सुन्दर और अच्छा-चा एपनिमेशन पांद् आघर आज प्रोग्राम बताया था जिसमें हम लोग ने कामेंंट टेग का यूज किया था ठीक है कमेंंड टाइग का हमने इसमें यूज किया अधिक हम लोग सब्सक्राइब 學style हम değer verb काटेग के अंदर में इंकलूड करते हैं तो एक होता है तैग में हम लोग जितने भी दूसरे टैग्स होते हैं तो हम लोग यहां पे बॉडी टैग जो है उसके लिए कुछ का लिए यहां पर styling कर लिए कैसे बॉडी के अंदर जो रहाएगा उसका टेक्स्ट अलाइनमेंट जो होगा वो सेंटर होगा मतलब जितने पी टेक्स्ट क्या कर लिखे होगा यह है और यह सेंटर में होना जाई है इसका background क्या होगा यह यह मतलब जो भी एक्षाडेसिमल में है तो अगर मैं इसको रन करता हूं तो हम लोग यहां पर डीट्राइब में सेव किया था और मैं कमेंट टैग जो है जिसको में ओपन कर लेता हूं तो यहां गरांब देख सकते हैं कि जो वह हल्का सा ब्लू कलर में असे पाल्फ। और सकारेड है और prac मैंट सेंटर ऑतिके यां साइड बैप सेड इसके एक पाद देख लेते हैं को डिंग के साथ में तो हम लोग और अच्छे तो टेक्स के सेंटर में आ रहा है है रहो ब्लू कलडर में हलका सा ठीक है अगर बैग्राउंड यहां पर चेंज करना चाहे तो मैं इसको ग्रीन कर देता हूं ठीक है सेव करके यहां पर रिफ्रेश कर देंगे तो बैक्राउंड ग्रीन होते हैं फॉर्ण साइज जो है इसका थर्टी पिक्सल्स का फॉर्ण साइज है यह एच्टू में है इसलिए बड़ा दिख रहा है यह एक्च्वल थर्टी साइज है और कलर क्या है इसका रेड टेक्ष्ट मतलब इस बॉड़ी के अंदर में हम लोग जो भी चीज लिखेंगे उसमें यह सारे के प्रॉपर्टी अप्लाई हो जाएंगे यह हम लोग स्टाइल डिफाइन की है बॉड़ी टैक के लिए तो इस प्रकार से हम लोग हर किसी के लिए हम लोग बॉड़ी या फिर कोई दू अंदर में जितने भी सारे एलिमेंट्स होंगे सब में यह स्टाइल अपलाई हो जाएगा अब बॉड़ी कहां से शुरू है यहां से शुरू है और इसके अंदर में सारी चीज़ें इसके अंदर हम लोग एक लगाये हैं और परग्राफ टैक लगा दोनों में अपलाई हो सब्सक्राइब करते हैं तो बॉड़ी टैक के अंदर जितना भी चीज़ें हम लोग लिखेंगे सबके सब में यह स्टाइल्स जो है वह अपलाई होगा तो इस प्रकार से यहां पर हम लोग एक बहुत सारी चीज़ें होती है इंटरनल सी हम लोग छोटा सा भी देखें यह बहुत ज्यादा बेसिक हैं अगर हम लोग इसके डीप में जाएंगे तो सी एशेस जो है बहुत है एच्टीमल से भी बड़ा मानके चलो सब्सक्राइबब नहीं है तो इस वेब सैट में क्या है बहुत सारे चीजें लगी हुई है कि बहुत सारी चीज़े मतलब इसमें अगर हम दोग देखे तो यह स्लाइडर आटोमेटिक मूव कर रहा है यहां पर हम लोग कलर चेंज किये मैं जैसी इसके उपर माउस लेके जाता हूं तो यह खुल जाएगा ठीक है इस प्रकार का हाँ कि बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर ईूई है तो यह सारा जो माउस लेकि जाओं गाता यह थूड़ा से उभर भर क्या रहा है और लोगों क्लियर दिख जा रहा है तो यह सारी चीज़ें यहां पर भी मैं माउस लेके जाओंगा तो इसको टाइलिंग मुलते हैं कि इस प्रकार यह स्लाइडर लगा हुआ है इसके पर माउस लगे तो कलर चीज़ जाएगा तो यह सारी चीज़ें क्या है कि यहां भी स्लाइडर लगा हुआ है कि यह सब आपको कि सीनियर्स लोग का फोटोज है यह पूरी वेबसाइट है मारे बास तो इसको भी स्टाइलिंग जो करते हैं और मैं इसकी कोडिंग दिखाऊं तो यहां पर हम लोग को दिखेगा स्टाइल टैग लगाया गया है स्टाइल टैग के अंदर बहुत सारी टैक से पर अप्लाइख किया यहां पर दिख रहा है ओ यह लिंक किया हूँ है भुष सारे लगांनों सकायो देख सकते हैंमों में बॉसक्त पांसरी सब्सृत कि एस सारे सीेसस फाक्ने को इसमें अप्लाइब किया तेकि ताइल सगय के लित श्ताइल इसके अदर बहुत कि किसी भी वेबसाइट को हम लोग बहुत सुंदर बना सकते हैं तो इस प्रकार से हम लोग यहां पर सी एसेस का यूज करते हैं ठीक है तो यहां पर हम लोग एडवांटेश की बात करते हैं किसी भी वेबसाइट को प्रेजन करना किसी भी ग्रूप उजर्स के सामने हैं ठीक है तो हम लोग अगर सिर्फ और से वेश्टीमल यूज किये हैं तो हम लोग उसको प्रेजेंट भी करेंगे तो उतना मज़ा नहीं आएगा मज़ा नहीं आएगा मिन्स उसको यूजर देखे क्या यह सिंपल सा टेक्स लिखा हुआ है कुछ भी चीज़ों और गनाइज लोग उस वेबसाइट को प्रेजेंट करें तो वह उससे अट्रैक्ट हो जाए कि मतलब वेबसाइट जो है बहुत वैल और्गनाइज रहे बहुत सुन्दर सा देखे उसका फॉन्ट हो गया कलर सो गया उसमें अनिमेशन हम लोग लगा है सारा चीज उसमें होना चाहिए त कोई भी जाए तो उसको सारा चीज अवलेबल हो बहुत इजी वे में सारा चीज एक्सेस कर पाए ठीक है और जो भी चीज उसको देख रहा है बहुत सुन्दर सा देखे इस एसे से मुझेंट पॉर स्टूदेंट्स वर्किंग प्रोफेशनल तो बिकम ग्रेट सॉप्टर इंजिनियर स्पेशली वें वर्किंग डिव्यों डॉमेन अगर जब भी हम लोग कोई भी स्टूडेंट की बात करें अगर जो भी वेब डेवलोपर से तीक जो भी वेब डॉमेन में काम करें वेब डेवलोपर डिजाइनर डेवलपर के लिए बहुत बैनिफिशल होता है सिसे अगर सी उसने नहीं पढ़ा है नहीं जानता है तो कभी एक सुन्दर से वेबसेट नहीं बना कि यहां पर देखते हैं स्क्रेटिंग स्टनिंग वेबसाइट्स तिक ह बहुत अट्रैक्टिव बहुत सुन्दर साइक लुक और फील जो होगा उसको बहुत अच्छा होगी सेसे हैंडल्स तर लुक और फील पार्ट अफ वेब पेज़ यूजिंग सेसे यूजिंग कर सकते हैं उसका स्क्रीन साइज क्या है ठीक है आज के जमाने के अगर हम स्क्रीन कितनी भी छोटी हो जाए website ऑटोमेटिकली उसको अपने एलिमेंट को री साइस कर लेता है जैसे कि हम लोग यहां साइकों की वेब सेट देखते हैं अगर मैं इसको री सैज करता हूं मैं इसको चोटा करता हूं तो यहां पर हम लोग इसको देख सकते हैं कि यह सब्सक्राइब कोई भी साइज में हम लोग इसको ओपन कर लें तो यह वेबसाइट जो होती होती है यह होता है कि हम लोग उसको कोई भी रिजॉल्यूशन में चाहिए वह एच्डी स्क्रीन में हो लैप्टॉप में हो ठीक है मोबाइल फोन में हो पेजर में हो किसी में भी अगर हम लोग उसकी वेबसाइट को खोल रहे हैं तो हम लोग को वह एक लूक और फिल ऐसा देगा कि ह हम लोग को पता ही चलेगा कि वह है ठीक है अगर सब्सक्राइब करें तो यह होगा तो उसके अंदर इंबिल्ट सारा इस पीचर समलोगों मिल नाता है तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग चेंज कर सकते हैं कलर टेक्स का पॉंड स्पेसिंग को साइज ठीक है बैक्ग्राउ इमेज इस लेयाऊट बडिशन इंडिस्प्लेइश जो भी स्क्रीन साइज़ें वह सारी चीज़ें हम लोग चेंज कर सकते हैं तो यह सारे हम लोग एफेक्ट समलोग अपने वेब साइड में अपलाई कर सकते हैं और अपने वेब्चाइट को स्टनिंग फीचर संब्लग देख सकते हैं इस विप वेब डिजाइनर इप वांट पूस्टार्ट करियर ऐसे प्रोफेशनल वेब डिजाइनर एस्टेमल सीएस डिजाइनिंग इस मश्ट स्केल तो अवरल सी बात यह है कि हम लोग अगर कोई भी वेबसाइट को अट्रैक्टिव बनाना चाहते हैं तो हम लोग सी एसेस को वस्टेस का नॉलेज लेंगे और हम लोग अपने सी एसेस को अप्लाइए करेंगे अपने वेबसाइट प्रेजेंटेशन ऑपने यूजर के सामने मोस्ट कॉमनली सी एसेस कंबाइंड विद्ध मार्कप लाइंविजेस एस्टेमल और एकस्टिव में तो हम लोग HTML ओर एकसे साथ में यूजर्श कर सकते हैं in fact так सा पूरा का पूरा स्टोरी ऐसेस के बारे में कि और भी हम लोग css apply कर सकते हैं जिसमें भी हम लोग html यूज कर सकते हैं ठीक है लाइंड़ लैंवेज़स वन्सी अंडेस्टाइंड बेसिक बेस्टेमें लेंट टेक्नोलोजी इस लाइक जावा स्क्रिप्ट पीएच्पी एंगुलर और बिकेम इस तो अगर हम लोग लो टेकनोलोजी के प्रोग्रामिंग लेंग्वेज़स है जिसको यूज करके हम लोग कोई भी वेबसाइट बहुत अच्छा सा डायनामिक हम लोग बना सकते हैं तो यह सारे चीज़े जो है अपनी वेबसाइट को सुन्दर बनाती है अट्रक्टिव नाती ताकि यूजर जो ह है वह उसको एक्सेप्ट कर पाएं